So hello guys, welcome back to our React JS series, जहां हमने इंट्रोडक्शन, सेटअप एंड अपना First React app create कर लिया था अपने पिछले लेक्चर में। सो, आप देख सकते हैं यहाँ पे ये प्लेलिस्ट मैंने क्रिएट कर दिया है, तो आप यार इसे बुकमार्क कर लेना। ओके, एंड यहाँ पे मैं लगातार लेक्चर भरता रहूँगा जब तक कंप्लीट React JS हमारा नहीं हो जाता। ओके, सो आज के हम लेक्चर में क्या सीखने वाले हैं? सो यार फर्स्ट हम एक React app create करेंगे एंड सेकंड हम उसके folder structure and code structure के बारे में समझेंगे। एंड लाइक बहुत से लोग ये कह रहे होंगे कि यार पहले भी हमने लाइक create react app तो लास्ट वाले लेक्चर में भी किया था, बट यार वो ना एक छोटा सा ब्रीफ था, मतलब छोटा सा इंट्रोडक्शन था कि आप कैसे अपना प्रोजेक्ट क्रिएट कर सकते हो। एग्जैक्ट हम आज क्रिएट करेंगे in the visual studio code and with the help of visual studio code terminal. मतलब लाइक आप सी एम डी भी कर सकते हो, रन स्टार्ट वगैरह, बट इस बार हम इसमें visual studio code में करेंगे जिससे आपको हेल्प हो। ठीक है, तो यार सीरीज स्टार्ट है and let's start the lecture. So अगर इससे पहले अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पे एक बटन है, लाल से सफ़ेद हो गया है, तो इसको सब्सक्राइब कर लेना। और बाकी अगर फ्रंट एंड बैक एंड कुछ भी सीखना हो एंड कोडिंग डी एस ए कुछ भी सीखना हो तो यार चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लेना। ओके, तो चलो चलते हैं अपने visual studio code. So guys यहाँ पे ना सबसे पहले हम टर्मिनल ही स्टार्ट करते हैं जिससे एग्जैक्ट आपको आइडिया हो। सो अभी मैं कहाँ पे हूँ इसमें, मैं ये मेरे Folder का पाथ है, तो मैं यहाँ पे चलता हूँ सी डी डॉक्यूमेंट्स में। ठीक है, मैं डॉक्यूमेंट्स में आ गया। यहाँ मैं Folder क्रिएट करूँगा React नाम से। तो गाइस जो भी हम यहाँ पे फाइल्स बनाएंगे ना या जो भी प्रोजेक्ट बनाएंगे वो हम React के Folder में बनाएंगे इसमें। So C D sorry make directory, okay, and C D React. So आपने डिस्कॉर्ड सर्वर अगर आपने ज्वाइन किया हो तो मैंने लास्ट लेसन का डेटा उसमें अपलोड कर दिया है, तो आप वो भी चेक कर लेना। ओके, सो फर्स्ट हमें क्या करना है, N P M create react app. Okay, and इसके बाद आपके ऐप का नाम, तो यहाँ पे हम यूज़ करेंगे npx। अब गाइस बहुत से लोग मुझे कमेंट कर रहे थे कि npm और npx में क्या फ़र्क है। तो यार देखो, npx आपको एक वन टाइम इंस्टॉल फाइल देता है create react app की कमांड की। अगर आपको इसको ग्लोबल इंस्टॉल करना है जिससे आपके नोड मॉड्यूल्स या जो भी Folder अभी हम देखने वाले हैं वो ऑटोमेटिक आ जाए बिना बार बार डाउनलोड हुए फ्रॉम इंटरनेट और यू कैन से क्लाउड, तो आपको npm यूज़ करना है, वरना आप npx से भी काम चला सकते हैं। ओके, सो यहाँ पे आपको डालना है अपने ऐप का नाम, तो हम यहाँ पे डाल देते हैं लेसन टू, या आप कुछ भी डाल दो, आपके ऊपर है। ठीक है, तो मैंने इसको क्रिएट क्रिएट कर देता हूँ। तो यार गाइस गाइस जब तक ये क्रिएट हो रहा है तो चलिए इसके डॉक्यूमेंटेशन पे चलते हैं। Okay, so guys sorry my bad, excitement में मैंने गलत लेसन का नाम डाल दिया। तो यहाँ पे आपको शॉर्ट में रखना है जो भी नाम रखना है। ठीक है, सो यहाँ पे मैं शॉर्ट में रख देता हूँ लेसन टू।
ओके, सो आप देख सकते हैं क्रिएट होना स्टार्ट हो गया in the visual studio code terminal. आप इजीली क्रिएट कर सकते हैं बिकॉज ये हमारे डिफॉल्ट टर्मिनल या सी एम डी को ही कॉल करता है। तो चलते हैं react डॉट या फिर आप react डेव लिख दो, ठीक है। तो ये इसकी डॉक्यूमेंटेशन ओपन हो जाएगी। सो गाइज डॉक्यूमेंटेशन रीड करना स्टार्ट करो। उसका रीज़न क्या है, आप कोई भी अपडेट, कोई भी प्लगइन अपडेट, लाइब्रेरी अपडेट आप इस लेसन पे ले सकते हैं और यू कैन से आप इस वेबसाइट पे ले सकते हैं। इससे पहले कोई यूट्यूब चैनल अपलोड करे यहाँ पे आपको पता चल सकता है, ठीक है। सो आप देख सकते हो यहाँ पे create react app का क्या सिनेरियो है, create nesting component, quick start, complete चीज़ है, ठीक है। I am a button and all the things with the React with the help of React J S and J X X. J S X हम गाइस नेक्स्ट लेसन में पढ़ेंगे, ठीक है। तो आप इसको रीड कर सकते हैं इजीली और हम सारी चीज़ें इसके थ्रू ही करेंगे, लाइक जो भी हमारे पास अपडेट होगा। सबसे खास बात यही है प्लेलिस्ट की कि हम सारे कंपोनेंट्स अपडेटेड ही रीड करेंगे। ओके, तो देखते हैं हमारा क्रिएट हुआ नहीं हुआ। चलो यार ये क्रिएट हो रहा था तो आप चाय नाश्ता कर आओ और मैं वीडियो काट देता हूँ। सो गाइज आप देख सकते हैं हमारा ऐप क्रिएट हो चुका है, सक्सेस क्रिएटेड लेसन टू, ये डायरेक्टरी का नाम आ गया। N P M start, N P M run build, N P M next test, N P M run eject, ये कमांड्स हम वन बाय वन टेस्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें जाना अपने प्रोजेक्ट में, तो हमारा प्रोजेक्ट का नाम था लेसन टू, सी डी करके इसमें चले आइए एंड देन हम उसे यहाँ से ओपन भी कर सकते हैं, ठीक है। आप डॉट कमांड डॉट यूज़ करके ओपन कर सकते थे, मैं बस कंफ्यूज नहीं करना चाह रहा हूँ ओनली। ओके, सो आप देख सकते हैं हमारा Folder आ गया। मैं इसको जूम कर लेता हूँ थोड़ा सा। यहाँ पे आप देख सकते हैं, एक यार फाइल ओपन कर लेते हैं, अच्छा नहीं लग रहा, हाँ अब ठीक है, ठीक है। सो आप यहाँ देख सकते हैं हमारे Folder स्ट्रक्चर आ चुका है, नोड मॉड्यूल्स, पब्लिक, फेविकन। तो यार इसको ना पहले स्टार्ट कर लेते हैं, जिससे आपको अच्छी खासी आइडिया हो जाएगा थोड़ा सा। npm स्टार्ट, अब आप npm run start भी कर सकते हैं npm start के साथ साथ, because npm run build आपको करना पड़ेगा। ओके, सो दैट्स वाई अगर आप npm के साथ रन यूज़ करें तो ज़्यादा बेटर है फॉर स्टार्टिंग। ओके, तो आप देख सकते हैं हमारा ऐप क्रिएट हो चुका है, edit source app dot J S and save to reload. Okay, तो यार देखो हम ना एंट्री पॉइंट से भी जा सकते हैं कि हमारे ऐप का एंट्री पॉइंट क्या है, बट ना पहले मैं चलता हूँ Folder स्ट्रक्चर की तरफ, देन हम कोड स्ट्रक्चर समझेंगे, ठीक है। सो, सबसे पहले है node modules. So what is node modules? Node modules guys एक आपका Folder है जहां आपके सारे पैकेजेस, सारी लाइब्रेरीज इंस्टॉल होंगी आपके प्रोजेक्ट से रिलेटेड। जो भी आप React का प्रोजेक्ट क्रिएट करते हैं जिसके अंदर बेबल, जे एस एक्स एंड बहुत सी लाइब्रेरी जो यूज़फुल होती हैं। अगर आप कोई भी थर्ड पार्टी ऐप भी इसमें क्रिएट करते हैं, sorry third party library add करते हैं, जैसे React राउटर डॉम, एक्सियोस, तो यहाँ पे उनका बंडल यूज़ हो जाता है। बिकॉज आप कोई भी प्रोजेक्ट यूज़ करते हैं, कुछ भी इंपोर्ट करेंगे तो उसका रीज़न चाहिए ना कि वो कोड कहाँ से इंपोर्ट हो रहा है, लाइब्रेरी फंक्शन कहाँ से आ रहे हैं, तो ये वो है। तो मेरी राय में इसको मत छेड़ना कभी भी। इसके लिए एक N P M I command आती है जिससे ये अपडेट भी हो जाता है और इंस्टॉल भी हो जाता है। मैं आपको वो करना सिखाऊंगा कैसे करते हैं, ठीक है। सो ये पूरा Folder है, छेड़ना नहीं है, बस इसमें थोड़ा सा नोटिस कर लो कि कौन सी लाइब्रेरी इंस्टॉल हुई है कौन सी नहीं। ओके, नोड मॉड्यूल्स। सेकेंड है हमारा पब्लिक Folder, then हमारा source folder, one by one इसके बारे में जाएंगे। गिट इग्नोर, सो गाइस अगर आपको गिट पता है तो आपको ये पता होगा गिट इग्नोर फाइल क्या होती है, जिसमें हम कुछ फोल्डर्स को इग्नोर कर देते हैं कि यार ये हमारी गिटहब रिपोजिटरी पे ना जाए जब भी हम इसको कमिट करें या पुश करें। ये इस डिस्क्रिप्शन में लिंक पड़ा है, आप उससे गिट भी सीख सकते हैं कंप्लीट, ठीक है। Package lock dot JSON and package dot JSON, they are same file, but हमें लॉक डॉट जेसन वाली फाइल को नहीं छेड़ना है। हम चलते हैं पैकेज डॉट जेसन वाली फाइल में। यार देखो, सबसे इंपॉर्टेंट फाइल अगर आप अपने प्रोजेक्ट की कहोगे, अगर ये मिस हो गई ना तो फिर आप अपने प्रोजेक्ट को स्टार्ट नहीं कर सकते हो, आपको दोबारा बिल्ड करना पड़ेगा एंड सारी चीज़ें ऐड करनी पड़ेंगी। तो इसको एक बार बारीकी से समझ लेते हैं कि एग्जैक्टली ये है क्या। सबसे पहले नेम, हमारे प्रोजेक्ट का नेम, जो हमारा प्रोजेक्ट का नाम है वो हम यहाँ से चेंज कर सकते हैं। हमारे प्रोजेक्ट का वर्जन, आपने देखा होगा कुछ एंड्रॉयड के वर्जन अपडेट होते हैं या प्रोजेक्ट के वर्जन होते हैं, तो यहाँ से हम उसको चेंज करते हैं ज़ीरो पॉइंट वन पॉइंट ज़ीरो, मैं चाहूँ तो इसे वन पॉइंट वन ज़ीरो कर सकता हूँ। Okay, private true, dependencies important part. तो अभी हमारे प्रोजेक्ट में बाय डिफ़ॉल्ट जो डिपेंडेंसीज आती हैं, जेस्ट डॉम, गाइस जेस्ट एक टेस्टिंग प्लेटफॉर्म होता है जिससे आप अपनी लाइब्रेरीज को टेस्ट कर सकते हैं, अपने फंक्शंस को टेस्ट कर सकते हैं। अभी तो हमें इसकी नीड नहीं है, हम आगे इसको देखेंगे। React टेस्टिंग एनवायरनमेंट के लिए, यूज़र इवेंट टेस्टिंग एनवायरनमेंट्स के लिए, तो अभी इन लाइब्रेरीज को हम इग्नोर मार सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा React. तो गाइस React का हम 18.2.0 वर्जन यूज़ कर रहे हैं एंड अपडेटेडेबल, एंड React डॉम हम यूज़ कर रहे हैं वो भी अपडेटेड है। React स्क्रिप्ट यूज़ कर रहे हैं हम 5.0.1 and web vitals. Guys vitals क्या होते हैं? वाइटल्स आपको पता है, जो हमारे लाइक हमारी बॉडी में भी वाइटल्स होते हैं जो हमारे अपडेट देते हैं हमारे सेंसेस की या काफ़ी सारी चीज़ों की। तो सेम वेब वाइटल्स भी हमारे यू नो एक्चुएटर लाइक हमें एक्यूरेट रिपोर्ट देता है कि हमारी सर्विसेज किस तरीके से काम कर रही हैं या हमारा फाइल्स या फंक्शन किस तरीके से काम कर रहे हैं। ओके सो गाइस देन है स्क्रिप्ट्स पार्ट। तो स्क्रिप्ट पार्ट में हम देख सकते हैं हमारी कुछ कमांड्स हैं। स्टार्ट के लिए हमारी कौन सी कमांड कॉल होती है, बिल्ड के लिए हमारी कौन सी कमांड कॉल होती है, टेस्ट के लिए and React script, script test and eject के लिए React स्क्रिप्ट इजेक्ट। तो हम इस चाहे तो इस कमांड को कस्टमाइज भी कर सकते हैं, जैसे मैंने इसको कर दिया भागो। ओके सो अब इसको ट्राई करते हैं एक बार, न्यू टर्मिनल, एंड यहाँ पे हमें लिखना है npm रन भागो। सो आप देख सकते हैं हमारा ऐप स्टार्ट हो गया गाइस। सो आप इस तरीके से भी अपनी कमांड्स को, वैसे मैं इसको वापस स्टार्ट कर देता हूँ। तो ये जस्ट मैंने आपको बताया कि क्यों यूज़ होता है, कैसे यूज़ होता है। ओके, बिकॉज क्या होता है, हम कुछ प्रोजेक्ट्स कभी-कभी इंपोर्ट करते हैं तो वहाँ पे हम देखते हैं यार npm run start command ही काम नहीं कर रही है। तो आप इस स्क्रिप्ट में जाके चेक कर सकते हैं कि एग्जैक्ट कमांड क्या है उसको स्टार्ट करने की, क्योंकि बहुत से हम प्रोजेक्ट जब मल्टीपल बनाते हैं ना तो इसको कस्टमाइज़ कर देते हैं। ये एजेंट लिंक कॉन्फिग है जिसमें हम एक्सटेंड करते हैं अपने टेस्टिंग एनवायरनमेंट को, React ऐप को। ये ब्राउज़र लिस्ट है, किस ब्राउज़र में सपोर्ट करना है, किस ब्राउज़र में सपोर्ट नहीं करना है, तो आप यहाँ पे इसको कस्टमाइज़ कर सकते हैं डेवलपमेंट फेज़ में एंड प्रोडक्शन फेज़ में। तो यार देखो हमारी पैकेज डॉट जेसन कंप्लीट हो चुकी है, इतना डिटेल में कोई नहीं बताएगा, बट डिटेल में हमें जानना ज़रूरी है, बिकॉज अगर हमें कोई भी फ्यूचर में कोई प्रोजेक्ट, बड़ा प्रोजेक्ट हम एम एन सीज़ में जाते हैं, हमें एक प्रोजेक्ट मिलता है जो ऑलरेडी बिल्ड है या ऑलरेडी उस पर काम चल रहा है, वहाँ हम कंफ्यूज हो जाते हैं, तो वहाँ कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है।
एंड then readme file है। So of course guys readme file होती है आपके इंट्रोडक्शन के लिए कि आपका you know जैसे हम ये देख सकते हैं डेवलपमेंट पोर्ट है हमारा, इसमें npm run build क्या करती है, पूरी मतलब एक डॉक्यूमेंटेशन के हिसाब से एक रीडमी फाइल दी है जिससे आप कंफ्यूज ना हो। तो यार आराम से पढ़ लेना, मन है तुम्हारा। अब आ जाते हैं हम अपने सोर्स Folder में, नहीं उससे पहले हम आते हैं पब्लिक Folder में। ये पब्लिक Folder एक्चुअली है क्या? सो गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें एक फाइल है index dot H T M L, zoom कर देता हूँ, index dot H T M L. तो जब हम बोलते हैं ना सिंगल पेज एप्लीकेशन, तो यार यही है वो सिंगल पेज जिसके थ्रू हम सिंगल पेज एप्लीकेशन क्रिएट करते हैं। लाइक यही एक सिंपल फाइल है index dot H T M L जो हमारा पूरा ऐप रन करती है। मैं आपको एक बार इसका सोर्स दिखाता हूँ, ठीक है। तो आप देखो सोर्स कोड देख सकते हो, सोर्स कोड में भी यही फाइल है, आपको ये कुछ नहीं मिलेगा। जैसे आप ये देख रहे हो ना edit source app dot J S, कहाँ है ये, कुछ नहीं है इसके अंदर, राइट। तो ये सिंपल एक इंडेक्स फाइल है जो कि हम यहाँ पे एडिट कर रहे हैं। अब जब यहाँ पे मैं जो भी एडिट करूँगा ना वो वहाँ पे रिफ्लेक्ट होगा। करके देखें, जैसे React ऐप है, इसमें मैं ऐड कर दूँ Traidev ऐप, ओके, तो मैंने इसको ऐड कर दिया, तो आप देख सकते हैं इसका टाइटल चेंज हो गया Traidev app. हॉट रीलोड है, ऑटोमेटिक रीलोड होता है, ठीक है। सो नेक्स्ट चलो इसको पहले इस स्ट्रक्चर को समझते हैं कि एग्जैक्टली है क्या। तो सिंपल फर्स्ट एच टी एम एल है, मेटा टैग है, लिंक है, मेटा इन्फॉर्मेशन है कि लाइक किस डिवाइस में रन होगा, थीम कलर इसमें ऐड कर रखा है ब्लैक, मेटा डिस्क्रिप्शन ऐड कर रखा है, तो बेसिक चीज़ है। तो यार इन कमेंट्स को हम उड़ा सकते हैं, कुछ और उड़ गया। एंड कोई भी चीज़ डिलीट करो ना उसको कंट्रोल जेड तक रखना, कमांड जेड तक रखना, जिससे अगर ऐप काम करना बंद कर दे तो देन उसको आप वापस कमांड जेड करके समझ सको कि ऐसा हुआ क्यों, ठीक है। सो आप देख सकते हो हमारा ऐप रन हो रहा है, कुछ भी अभी तक फर्क नहीं पड़ा इसके अंदर, ठीक है। तो ये हमारी एच टी एम एल फाइल है एंड सबसे इंपॉर्टेंट टैग है इसमें this div I D root, जो कि हमारा ये रूट है जहाँ पे ये ऐप रन हो रहा है, ठीक है। तो रूट टैग इसको चेंज मत करना, और कस्टमाइज़ करो तो फिर एक जगह और कस्टमाइज़ करना होगा, वहाँ कस्टमाइज़ कर सकते हो, ठीक है। ये रही हमारी next dot H T M L file. And guys अगर नहीं समझ में आए ना कुछ भी तो प्लीज़ कमेंट में मेंशन करना, और कोई भी एरर आए तो उसको भी मेंशन करना जिससे वो ईजिली रिजॉल्व हो सके एंड आपकी जर्नी ख़राब ना हो React js सीखने की। देन इसके बाद देखिए लोगो फाइल्स हैं, लोगो 192, 1512, मैनिफेस्ट डॉट जेसन, इसमें हम मैनिफेस्ट करते हैं अपने डेटा को, इन्फॉर्मेशन को, ठीक है, एंड चेंज करते हैं आइकन की साइज़ वगैरह को। ये robot dot T X T है जिसमें हम अलाउ डिसअलाउ करते हैं, मतलब देखो अभी इतना डीप में मत जाओ, कंफ्यूज हो जाओगे, ठीक है। ये फेविकन डॉट आइकन है जो आप देख सकते हैं ना, ये आइकन, ठीक है। तो आप चाहो तो उनको डिलीट भी कर सकते हो, अभी मैं कुछ डिलीट नहीं कर रहा हूँ, अभी ऐसे चलते हैं, ठीक है। अब सबसे मेन Folder जिसमें आपको काम करना है, उसमें आपको कुछ करना नहीं था, ठीक है, बट मैंने समझा दिया। अब सबसे मेन Folder है आपका ये, जिसमें आप सारे काम करोगे, पूरा Folder उड़ा दो एंड दोबारा ऐड कर दो तो अभी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, बिकॉज वही आपकी लाइक प्ले फील्ड है। तो हम सबसे पहले एंट्री पॉइंट है हमारा इंडेक्स डॉट जे एस। अब देखते हैं किसी भी वेबसाइट को हम बनाते हैं तो उसका एंट्री पॉइंट होता है इंडेक्स फाइल, ठीक है।
सो यहाँ पे इंडेक्स फाइल हमारी आ चुकी है एंड चाहो तो यह कमेंट हटा सकते हो वाले, ठीक है, बट पढ़ लो क्या है। If you start measuring performance in your app, तो ये report web vitals as I told you, ठीक है। तो चलो यार एक बार ना डिटेल में समझते हैं कि है क्या react. React पता है कि react हम इंपोर्ट कर रहे हैं, ठीक है। एंड गाइस ये पूरा जो कोड लिखा हुआ है ना, ये कंफ्यूज मत होना, ये जावास्क्रिप्ट का ही कोड है बट ई एस सिक्स का है। इस वीडियो के बाद हम एक रिफ्रेशर, जावास्क्रिप्ट का एक रिफ्रेशर डालेंगे, जिससे आप जो भी सीरीज में जावास्क्रिप्ट यूज़ होने वाली है ना उसको आप सीख सकते हैं। तो ये सिंपल क्या है, सबसे पहले इंपोर्ट react फ्रॉम react, जो हम इंपोर्ट कर रहे हैं इंपोर्ट। और पता है पहले क्या होता था, यहाँ पर रिक्वायर होता था इस तरीके से, ठीक है। तो ये वाला नहीं होता है अब, अब डायरेक्ट आप इसको इस तरीके से इंपोर्ट कर सकते हो, एडवांस जावास्क्रिप्ट में कह दो या फिर ई एस सिक्स में कह दो। अब ये भी मैं बताऊंगा ये कन्वर्ट कैसे हो रहा है, ठीक है, जो हम बेबल पढ़ने वाले हैं अभी एक सेकंड बाद, थोड़ी देर बाद, उसमें इंपोर्ट react डॉम, ठीक है, document object model, index dot C S S import कर रहे हैं, ऐप इंपोर्ट कर रहे हैं, वेब वाइटल इंपोर्ट कर रहे हैं, एंड ये हमारा ऐप यहाँ पे इंपोर्ट हो रहा है, ठीक है। अभी मैंने कंट्रोल क्लिक किया तभी ओपन हुआ है, ठीक है। फर्स्ट है यहाँ पे कॉन्स्ट कांस्टेंट रूट। अब रूट आपको याद होगा, रूट हमने कहाँ देखा था, अपनी index dot H T M L वाली फाइल में, यहाँ। बिकॉज हम जो भी डेटा क्रिएट करेंगे या जो भी वेबसाइट या वेब ऐप क्रिएट करेंगे वो हमें यहाँ पे रूट के अंदर ही डालना है। तो देखिए react डॉम का क्या फंक्शन है, React document object model React DOM create root. अब ये हमारा फंक्शन है, पहले एक फंक्शन आता था डॉट रेंडर, अब ये अपडेटेड वर्जन में क्रिएट रूट आ गया है फॉर अंडरस्टैंडिंग, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, document dot get element by ID. अब यार देखो जावास्क्रिप्ट बेसिक भी आ गई ना, बेसिक भी उसमें ये अलग गेट एलिमेंट बाय आईडी वाला फंक्शन आ जाता है। तो get element by ID root, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इसकी आईडी क्या है, रूट, ठीक है। एंड उसके बाद रूट डॉट रेंडर, यहाँ से हटा के रेंडर इन्होंने ऐड कर दिया है यहाँ पे। सबसे पहले ये है कि रूट है हमारा, एंड देन उसके बाद इसको हम रेंडर कर रहे हैं अपने स्ट्रिक्ट मोड में। यार देखो स्ट्रिक्ट मोड में अभी नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि एग्जैक्टली स्ट्रिक्ट मोड होता क्या है, थोड़ा सा डिटेल वर्जन है उसका। एंड देन उसके बाद हमारा ऐप है, जो हमारा ऐप रन हो रहा है, ठीक है। इंडेक्स डॉट जे एस समझ में आया आपको कि कैसे यूज़ करते हैं, इनको चाहो तो उड़ा दो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। एज इट इज़ इसको भी उड़ा दो क्योंकि हम कुछ यूज़ ही नहीं कर रहे तो इम्पोर्ट के क्या करेंगे, ठीक है। अब उसके बाद जैसे हमने इंडेक्स डॉट जे एस देखी, एक बार देख लेते हैं अपना ऐप रनिंग है कि नहीं। हाँ बिल्कुल भाई, बिल्कुल रनिंग है, ठीक है। अब इंडेक्स डॉट जे एस के बाद हम जा सकते हैं ऐप के अंदर, ठीक है, जहाँ पे हम काम करेंगे। तो यार देखो ये पूरा एक एच टी एम एल जो है ना, इसको कहते हैं J S X. J S X हम नेक्स्ट वीडियो में पूरा डिटेल में पढ़ेंगे क्या होता है, बट अभी के लिए इतना समझ लो कि ये एच टी एम एल का कोड है, इतना ही बस। App dot C S S में सिंपल सी एस एस लिखिए, कोई ज़्यादा ऊपर नीचे नहीं है। एंड लोगो, ये लोगो है सी वी जी, जो हम यहाँ पे लोगो देख रहे हैं। वेब वाइटल्स की फाइल है, setup test dot J S है, On app dash dot J S है। ये हम जब यूज़ करेंगे जब हम अपनी बनाए हुए फंक्शंस को टेस्ट करेंगे या टेस्ट एनवायरनमेंट में लेके जाएंगे। तो एक काम करते हैं सर, बेस्ट उड़ाओ, कमांड कर लो, कमांड पे क्लिक करके index dot C S S कुछ नहीं चाहिए, हम बिल्कुल हेलो वर्ल्ड से स्टार्ट करेंगे। लोगो भी हटा दो, ये भी हटा दो, app dot C S S भी नहीं चाहिए हमें, ये चलो अभी के लिए रख लेते हैं। अब इन तीनों को यहाँ से डिलीट कर दो, मूव टू ट्रैश। फ़र्क क्या पड़ेगा? फ़र्क अच्छा खासा पड़ेगा। देखो can't resolve logo file, index dot C S S भी नहीं मिल रही है। वो कहाँ हमने इंपोर्ट कर रखा है? Index dot C S S यहाँ इंपोर्ट कर रखी है, एक एरर गया, और app dot C S S में लोगो इंपोर्ट कर रखा है, ये भी हटा दिया। एंड यहाँ से अगर हमने लोगो हटा दिया तो ये इमेज भी हटेगी। तो आप देख सकते हो हमारा ऐप आ चुका है। ठीक, समझ में आया? ये ब्लैक ब्लैक वाइट बॉर्डर इसलिए आया क्योंकि हमने index dot C S S उड़ा दिया। तो अब यहाँ पे हम एक काम कर सकते हैं कि इस पूरे को भी उड़ा देते हैं, हेडर। हम यहाँ पे सिंपल एक टैग लगाएंगे एच वन का, जिसमें हम लिखेंगे हेलो। यार हेलो वर्ल्ड थोड़ा सा ना अजीब है, तो हेलो React लिखते हैं। तो आप देख सकते हो हमारा हेलो वर्ल्ड एप्लीकेशन आ चुका है। सिंपल सोबर कुछ नहीं है, केवल हमारा एच वन टैग है। सो गाइस थोड़ा सा ना इस app dot react app dot J S के बारे में पढ़ते हैं, बिकॉज हमें सारी files dot J S JavaScript की फाइल्स ही बनानी है, ठीक है। और वो फाइल्स हम इंपोर्ट करेंगे अपने index dot जे एस में। तो कोई बेसिक दिखाता हूँ, ठीक है, कैसे। ऐप डॉट जे एस है, एक बार सिंपल फाइल क्रिएट करता हूँ यहाँ पे, new file hello dot J S, ठीक है। अब यहाँ पे मुझे क्या करना है, अपने React कंपोनेंट को इंपोर्ट करना है। तो वो ना कैसे होगा, सिंपल, अभी आप इसको एज इट इज़ लिख दो। यहाँ पे एक फंक्शन दो, react js में दो कंपोनेंट्स होते हैं जो हम आगे देखेंगे, class component and function component, ठीक है। तो अभी हम बना रहे हैं फंक्शन कंपोनेंट। तो फंक्शन कंपोनेंट में हमें क्या लिखना है, हेलो, ये आप कोई भी नाम दे सकते हो, फाइल के नाम के साथ ज़रूरी है, ठीक है। एंड देन हमने इसमें क्या करा है, रिटर्न फंक्शन यूज़ कर रखा है, ठीक है। तो यहाँ पर रिटर्न को यूज़ करेंगे, कर्ली ब्रेसेस, एंड यहाँ पे हम अपना टैग डाल देंगे, यहाँ लिख देंगे हेलो सब्सक्राइबर्स, ठीक है। और अगर आप व्यूवर है ना तो सब्सक्राइबर बन जाओ, एंड नीचे लाल वाला बटन है उस पर क्लिक करके उसको सब्सक्राइब कर लो। देन हमें इस पूरे फंक्शन को एक्सपोर्ट करना होगा, एक्सपोर्ट डिफ़ॉल्ट हेलो। हेलो के साथ आप चाहो तो ये भी लगा सकते हो सेमी कॉलन, फंक्शन लगाने की जरूरत नहीं है। अब हम इसको ऐप को हटा देंगे, ठीक है, ऐप हटा दिया हमने, ब्लैंक हो गया ये। अब हम इंपोर्ट करेंगे अपना खुद का फंक्शन जो हमने बनाया, विच इज़ हेलो. एंड देखो ऑटोमेटिक ये हेलो वर्ल्ड इंपोर्ट हो गया। क्लोज कर दो सिंपल, ठीक है। तो आप देख सकते हो हेलो सब्सक्राइबर। तो हमने अभी क्या सीखा कि हम एक कैसे अपना खुद का जेएस का पेज बना के उसको इंपोर्ट कर सकते हैं, किसी कंपोनेंट को इंपोर्ट कैसे करते हो, बनाते कैसे, वो हमने इसमें सीखा, राइट। सो गाइस इस लेसन में हमने सीखा कि हम कैसे अपने फोल्डर्स को कस्टमाइज़ कर सकते हैं, फाइल्स को कस्टमाइज़ कर सकते हैं, नोड मॉड्यूल्स क्या होते हैं, public folder, source folder and all. And also हमने अपना पूरा एक ऐप चेंज करा कि कैसे हम इस ऐप डॉट जे एस को रिमूव करके अपना खुद का कंपोनेंट्स भी इंपोर्ट कर सकते हैं। ओके सो गाइस अगर लेसन में इसमें कोई भी इशू आया हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताएं। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे जहाँ पे हम जे एस एक्स पढ़ेंगे कि जे एस एक्स क्या होती है, कैसे यूज़ होती है, बेबल क्या होता है, बेबल कैसे काम करता है react के अंदर, एंड हम react क्यों यूज़ करें जावास्क्रिप्ट के अदरवाइज, कि हमें जावास्क्रिप्ट यूज़ नहीं करनी है, react यूज़ करना है, तो उसका रीज़न क्या है। ओके, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेसन में। तब तक के लिए चैनल को लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना और प्लेलिस्ट प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो एंड ऑल्सो बुकमार्क कर लो अपने पास, and wait for the next lesson.